अब आप मुझे Unaccademy भी फॉलो कर सकते हो, जहां पर मैं आपके लिए क्वालिटेटिव कोर्सेज बना रहा हूं जो कि आपके आने वाले सीटेट Exams और डीएसएसबी Exams को क्लियर करने में आपकी मदद करेंगे और अदर टेट Exams को भी। बस आपको करना क्या है, Unaccademy लर्निंग ऐप पर दीपक कुमार सर्च मारना है, या फिर मैंने आपको ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां पर भी जाकर चेक कर सकते हो। Thank you. Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि Pedagogy का हम Bloom taxonomy कर रहे थे, उससे रिलेटेड मैंने आपको बताया था कि वो तीन भागों में डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है और उसके कुछ सब पार्ट्स भी होते हैं, जिसका मैंने आपको पहला पार्ट करवा दिया था। यानी कि इस वीडियो के रिलेटेड मैंने आपको दो पार्ट दिए हैं। अगर दोनों वीडियोस आपने नहीं देखे तो रिकमेंड करूंगा एक बार जरूर देख लीजिएगा। दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है और आपको वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा। तो आज वीडियो के एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आज हम बी एस ब्लूम का टैक्सोनॉमी का चैप्टर खत्म कर लेंगे। ओके, तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो बी एस ब्लूम की जो टैक्सोनॉमी मैंने आपको बताया था कि तीन भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, संज्ञानात्मक, भावनात्मक, गत्यात्मक, यानी कि कॉग्निटिव, एफेक्टिव एंड साइकोमोटर, जिसका मैंने आपको लास्ट वीडियो में करवा दिया था। संज्ञानात्मक में आपके किस किस प्रकार के होते हैं, भावनात्मक में किस किस प्रकार के होते हैं, गत्यात्मक में किस किस प्रकार के होते हैं, वो तीनों आपको पढ़ा दिया था। और मैंने आपको बोला था इसके कुछ सबटाइटल भी होते हैं, जो कि मैं आपको लास्ट वीडियो में कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि संज्ञानात्मक विकास के बारे में बता चुका था। आज जो हम बात करेंगे, हम इन दोनों के बारे में बात करेंगे, जो कि भावनात्मक यानी कि एफेक्टिव और गत्यात्मक यानी कि साइकोमोटर, दोनों को आज ही खत्म कर लेंगे क्योंकि दोनों ही छोटे छोटे से हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले पढ़ लेते हैं हम भावनात्मक व्यवहार के स्थान। तो भावनात्मक व्यवहार के जो स्थान में होते हैं, इसमें भी आपके छह प्रकार में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, जैसे कि संज्ञानात्मक को डिस्ट्रीब्यूट करा था। तो पहला आता है आपका अनुग्रहण करना, मतलब रिसीविंग। तो यहाँ पर क्या होता है कि बच्चा क्या करता है, सारी चीजें ना किसी ना किसी को देखकर, किसी ना किसी के व्यवहार से, किसी ना किसी आकर्षण से वो आकर्षित होता है और उसके व्यवहार को देखकर वो अपनाने लग जाता है। तो यहाँ पर शाब्दिक अर्थ में बोले तो बच्चा अपने अध्यापक वह बड़ों से, अपनों के व्यवहार से आकर्षित होता है। तो चाहे वो कोई अपना हो, चाहे कोई आपका अध्यापक हो या आपके कोई बड़े हो, उनके व्यवहार से आकर्षित होकर उन्हीं के व्यवहार के अनुसार वो कार्य करने लग जाता है, यानी कि एज ए आइडल मानकर कार्य करने लग जाता है। कई आपने देखा होगा हीरो हीरोइन को देखकर या अपने माता पिता की तरह बनना चाहता है, कोई कुछ बनना चाहता है, कोई अपने अध्यापक की तरह बनना चाहता है। क्यों? क्योंकि वो आपका आकर्षित हो जाता है आपके व्यवहार से, आपको अपना आइडल मानने लग जाता है और उसी प्रकार से वो कार्य करता है। तो अनुग्रहण में ही आता है आपका वो। ओके, सेकंड है आपका अनुक्रिया करना, तो मतलब रिस्पॉन्डिंग करना। पहले वो देखकर सीखता है और फिर उसी की तरह वो व्यवहार करने लग जाता है। आपने देखा होगा अगर आपके घर में कोई छोटी बच्ची होगी या बच्चा होगा, अपने स्कूल में जाकर जाता है और टीचर उनको जैसा व्यवहार करता है ना, वो घर पर जाकर उसी प्रकार की सर पर चुन्नी डालकर या पैंट शर्ट पहनकर बच्चा क्या करने लग जाता है, उसकी हरकतें करने लग जाता है, मतलब अनुक्रिया करने लग जाता है, यानी कि रिस्पॉन्ड करने लग जाता है। तो बालक भी उसी व्यवहार को अपनाकर शुरू कर देता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, अनुक्रिया यानी कि रिस्पॉन्डिंग कहते हैं। ओके, अधिकतर जो इस बार से क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपका यही पूछा जाता है कि भावनात्मक व्यवहार को कितने भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, तो छह भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। थर्ड है आपका अनुमूल्यांकन। तो अनुमूल्यांकन के में क्या होता है कि इस स्तर में बच्चे अपने अच्छे व्यवहार के महत्व को जान जाते हैं, यानी कि जो पहले दूसरों की कॉपी कर रहे थे अब अपने अंदर के व्यवहार को जानने लग जाते हैं कि वो किस प्रकार का बिहेव करते हैं और किस प्रकार का बिहेव करने के लिए उनके लिए सही है। तो इस अवस्था में वो अपने अंदर के अपने व्यवहार को, अच्छे या बुरे को, महत्व को जानने लग जाते हैं। चौथा आपका संप्रत्ययकरण। संप्रत्ययकरण में क्या करता है कि बच्चा एक अच्छे व्यवहार के बाद धीरे-धीरे दूसरा अच्छा व्यवहार अपनाने लग जाता है। तो आपने देखा होगा अगर कोई बच्चा किसी गलत संगति में है तो धीरे-धीरे उसकी संगति और गंदी होती जाती है। अगर किसी अच्छे व्यवहार वो करना प्रारंभ करता है तो धीरे-धीरे क्या होता है उसके और भी अच्छे व्यवहार उसके सामने आने लग जाते हैं और भी अच्छा वो व्यवहार करने लग जाता है। तो वो क्या होता है आपका संप्रत्ययकरण में आता है। नेक्स्ट है आपका संगठन। संगठन में क्या करता है, जैसे जैसे वो अपने अच्छे अच्छे व्यवहार को आपको उपस्थित होने लग जाते हैं, अच्छे व्यवहार को जानने लग जाता है, उनको महत्व को समझने लग जाता है, तो वो हर बार है ना, हर समय उपयुक्त गुणों का प्रदर्शन करने लगता है। मतलब कोई भी आपके घर पे मेहमान आएंगे, अपने माता पिता से, अपने छोटों से, अपने बड़ों से किस प्रकार से व्यवहार करना होता है, वो हर बार वो अपने गुणों को प्रदर्शन करता रहता है। मतलब उसी प्रकार से वो व्यवहारित करता है, उसी प्रकार से वो सारी चीजों को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है। तो ऑप्शन नंबर फिफ्थ इसका संगठन, इसी को कहते हैं कि हर समय उपयुक्त गुण का क्या करने लग जाता है, वो प्रदर्शन करने लग जाता है। और लास्ट में आ जाता है आपका चरित्रीकरण। मतलब वो सारे के सारे जो गुण उसके व्यवहार जो दूसरों से सीख रहा था वो अब उसके स्थायी रूप के अंदर उसके अंदर आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके अंदर किसी की हेल्प मदद करने की प्रवृत्ति है तो आखिर में जाके आपके स्थायी हो जाएगा। भले आपके साथ किसी ने धोखा कर दिया हो तो आखिर में जाके अगर किसी को हेल्प चाहिए होगी ना और आप सोचो नहीं यार मेरे पास हमेशा मेरे साथ धोखा ही होता है, तो भी आप हेल्प करने की प्रवृत्ति रखोगे। क्यों? क्योंकि अंत में आपके सभी गुण जो होते हैं आपके अंदर वो सारे के सारे क्या हो जाते हैं, स्थायी तौर पर आ जाते हैं, बच्चा हो या व्यक्ति दोनों के अंदर। ओके, तो उसी को कहते हैं हमारा चरित्रीकरण। तो ये तीन भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा भावनात्मक का अनुग्रहण करना, अनुक्रिया करना, अनुमूल्यांकन करना, संप्रत्ययकरण, संगठन और चरित्रीकरण। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं हम मनोशारीरिक की। तो मनोशारीरिक शारीरिक व्यवहार का जो स्थान है उसको भी छह भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। सबसे पहले आता है आपका उद्दीपक, यानी कि इवैल्यूएशन, यानी कि किसी के देखकर किसी को हम दे उससे आकर्षित होकर उसके प्रति हम उस कार्य को समझने लग जाते हैं, देखकर आकर्षित होते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, उद्दीपक। यानी कि बालक किसी को कुछ काम करते देखकर उसी की ओर आकर्षित होता है, उसको क्या कहते हैं, उद्दीपक। कई बार आपने देखा होगा कि जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई कारपेंटर है, अपना कारपेंटरिंग में अपने काम कर रहा होगा, तो पीछे से कोई छोटा बच्चा उसको देखकर अपना वहां पर कोई सामान उठाकर खेलने लग जाता है, यानी कि वो वैसे वैसे हरकतें करने लग जाता है। या फिर आप कोई किसी कार्य को देखकर कई बार आप आकर्षित हो जाते हो कि नहीं यार मुझे यही कार्य सीखना है, तो वो क्या हो गया, हमने किसी को देखकर यानी कि उद्दीपक हमारे लिए उसने काम करा, इवैल्यूएशन का हमारे लिए काम करा, हम उस काम के प्रति आकर्षित हुए और हम उस काम को करने के लिए सीखने लगे या देखकर उससे और आकर्षित होकर अपने मन में भावना बना ली कि हम उस कार्य को सीखेंगे। फिर हम क्या करते हैं, काम को या कार्य को करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो हमें सही तरीके से आता नहीं है तो हम उसे सही तरीके से नहीं कर पाते। लेकिन हमने क्या कर दिया, उसके बाद उस किसी काम के प्रति हम उद्दीपक के प्रति उत्तेजित हुए, उससे आकर्षित हुए, तो हमने उसका काम करना शुरू कर दिया उस प्रकार का। भले हमारे पास आता नहीं हो उसको, लेकिन हमने धीरे धीरे करना सीखा। फिर हमने उसमें क्या पा लिया, नियंत्रण पा लिया, यानी कि कंट्रोल पा लिया। मतलब काम में जो गलतियां हो रही थी उस पर आपने क्या कर लिया, नियंत्रण पा लिया। अब काम करते समय हमारी गलती या तो नहीं होती है या फिर कम के बराबर होती है। ओके, फिर आता है आपका समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन, यानी कि जब आप काम कर रहे थे पहले एक समय पे एक ही काम कर रहे थे, लेकिन अब एक से अधिक काम एक साथ कर लेते हो। तो क्यों? क्योंकि आपका समन्वय जो आपका कोऑर्डिनेशन हो गया उस काम के साथ वो काफी अच्छा हो गया। अब एक समय पर आप एक से ज्यादा काम एक साथ कर लेते हो। और सेकंड लास्ट आ जाता है आपका स्वाभाविकरण, मतलब आपके स्वभाव में, आपके एटीट्यूड में वो आपके अंग का स्वभाव बन जाता है कि बिना ध्यान दिए भी उस काम को करते रहते हो या रहते हैं। आपने कई बार आपने देखा भी होगा, कोई काम आपने इतनी प्रैक्टिस हो जाती है या किसी और पर प्रैक्टिस हो जाती है कि वो ध्यान देता भी नहीं है ना, तब भी वो काम उसके करता रहता है, वो स्किल हो जाती है उसके अंदर। मतलब स्वभाव में हमारे अंदर आ जाता है कि हमारे अंगों का स्वभाव बन जाता है कि बिना ध्यान दिए भी हम उस काम को करते रह जाते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, स्वाभाविकरण कहते हैं। और लास्ट में आता है आपका आदत। आदत भी आपका वही है, अब उस काम को आप क्या कर सकते हो, कभी भी भूल नहीं पाओगे। भले ही आपने वो काम एक दो साल, तीन साल, पांच साल के लिए छोड़ दिया हो, लेकिन पांच साल के बाद जब दोबारा उस काम को करना शुरू करोगे आप, तो आपके वो स्वभाव में कहीं ना कहीं रहेगा, उस काम को आप भूल नहीं पाओगे। तो लास्ट में आ जाता है आपका आदत यानी कि हैबिट्स। ओके, तो ये थी आपकी मनोशारीरिक की आपकी छह स्टेप्स और आपकी भावना तो यानी कि इफेक्टिव के आपकी छह स्टेप्स। तो आज हमारा डोमेन ऑफ लर्निंग यानी कि बी एस ब्लूम की टैक्सोनॉमी खत्म हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्लास के बारे में, नेक्स्ट चैप्टर के बारे में बात करेंगे। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।